Hello everyone, welcome to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Nursing Guidance में। तो आज हम लोग बात करेंगे schizophrenia के सिम्टम्स के बारे में। तो देखिए, कई पर्सन्स में क्या होता है कि जो schizophrenia के सिम्टम्स है वो सडन अपीयर हो जाते हैं और कई केसेस में ये भी देखा गया है कि जो सिम्टम्स है वो एज के साथ पर्सन में दिखने लगते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग इनिशियल सिम्टम्स की बात करें तो इनिशियली आप पेशेंट में देख सकते हैं, टेंशन देख सकते हैं, उनका जो कंसंट्रेशन लेवल है वो डिक्रीज हो जाता है schizophrenia के केस में। पेशेंट में प्रॉपर स्लीप नहीं होता है, लैक ऑफ स्लीप का केस देखा जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि आप सोशल विड्रॉल देख सकते हैं, पर-, पर्सन जो है वो सोसाइटी से अपने आप को दूर करने लगता है, वो अकेले अकेले रहने लगता है। ये सब क्या है, तो ये सब schizophrenia का फर्स्ट साइकोटिक एपिसोड में देखा जाता है, ठीक है। ये तो नॉर्मल बातें हो गई। अब हम लोग देखेंगे कि साइकेट्रिस्ट ने schizophrenia के सिम्टम्स को किस तरह से डिस्क्राइब किया है। तो देखिए, दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने schizophrenia के सिम्टम्स के बारे में बताया है। तो देखिए, पहला है आपका यूजन ब्लूलर, जिन्होंने फोर एज दिया है, और दूसरा है आपका नेडल, जिन्होंने first rank symptoms of schizophrenia के बारे में बताया है। तो अगर हम लोग ब्लूलर्स फोर एज की बात करें तो देखिए, फोर एज इसलिए बोला गया है क्योंकि इसमें जो फोर जो सिम्टम्स, फंडामेंटल सिम्टम्स की बात की गई है वो सारे ए लेटर से ही स्टार्ट है, इसीलिए फोर एज बोला गया है। और वो फोर फंडामेंटल सिम्टम्स क्या है, तो पहला है आपका अफेक्टिव डिस्टर्बेंस, दूसरा है आपका autistic thinking, then ambivalence and last है आपका एसोसिएटिव लूजनेस। तो चलिए एक एक करके इनके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, अफे-, अफेक्टिव डिस्टर्बेंस आपका क्या होता है, तो इसमें पर्सन जो होता है वो अप्रोप्रिएट इमोशनल रिस्पॉन्स नहीं दे पाता है, ठीक है, सिचुएशन के अकॉर्डिंग। जैसे पर्सन अगर कोई भी ऐसे मोमेंट से गुजर रहा होता है जहाँ पे मतलब कोई सैड इवेंट हुआ है, लेकिन वो सैड सारे लोग हैं जो कि सैड इमोशंस दे रहे हैं, वहाँ पे उस पर्सन को भी सैड इमोशन देना चाहिए, पर वो नहीं दे पा रहा होता। जहाँ सारे लोग रो रहे होते हैं वो वहाँ पे स्माइल कर रहा हो हुआ आपको दिखेगा, ठीक है। ऐसे चीज़ें आप देख सकते हैं। या फिर मान लीजिए कि कोई हैप्पी मोमेंट्स चल रहा है जहाँ सब कोई खुश है, अगर पेस-, पेशेंट में schizophrenia का कंडीशन है तो वहाँ पे वो आपको रोता हुआ दिखेगा, जहाँ पे सब खुश है वहाँ पे वो रोता हुआ दिखेगा, वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग इमोशन दे नहीं पाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका ऑटिस्टिक थिंकिंग, तो ये क्या है, it is a thought process in which the individual is unable to relate to others और टू the environment. इसमें क्या होता है कि पर्सन का थॉट प्रोसेस जो है, ठीक है, उसमें क्या होता है कि प्रॉब्लम हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि पेशेंट क्या होता है, पर्सन क्या होता है, वो अपने आप को दूसरों से और एनवायरनमेंट से रिलेट नहीं कर पाता है। एक डे ड्रीमिंग बिहेवियर का आप सिचुएशन को ले सकते हैं एग्जाम्पल में कि पर्सन अपने ही ख्यालों में रहता है, उसको पता नहीं होता है कि एनवायरनमेंट में का जो रियलिटी है उससे वो अपने आप को कनेक्ट नहीं कर पाता है। ऐसे लोगों को अगर आप पब्लिक प्लेस में लेके जाते हैं तो वहाँ पे वो कम्युनिकेट कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि उनको वो रिलेट ही नहीं कर पाएंगे कि एनवायरनमेंट का रियलिटी क्या है, ठीक है। नेक्स्ट है एम्बाइवेलेंस, तो इसमें कॉन्ट्राडिक्टरी और opposing emotions, attitude, ideas, emotions for the same person, things और सिचुएशन। इसमें क्या होता है कि पर्सन को एक ही टाइम पे दो तरह के थॉट आते हैं, ठीक है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। कोई भी सिचुएशन के लिए, सिचुएशन या तो पर्सन है या कोई थिंग से कुछ भी हो सकता है। जैसे अगर वो किसी भी इंसान के बारे में सोचता है तो एक टाइम उसको लगेगा कि वो अच्छा है, दूसरे ही टाइम उसको लगेगा सेम टाइम पे कि नहीं वो अच्छा नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा कि एक ही टाइम पे कॉन्ट्राडिक्टरी थॉट पर्सन में आने लगता है एम्बाइवेलेंस के केस में। नेक्स्ट है हमारा एसोसिएटिव लूजनेस, जिसमें क्या होता है कि inability to think logically, the stringing together of unrelated topics. इसमें क्या होता है, फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ आप इसमें देख सकते हैं एसोसिएटिव लूजनेस में, जिसमें क्या होता है कि पेशेंट जो है, पर्सन जो है, वो लॉजिकली कोई भी चीज़ को सोच नहीं पाता है। वो दो मतलब वो कोई भी चीज़ को अगर बात करेगा तो वो एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक में जंप करेगा, और जिसमें क्या होगा कि जो दो जो टॉपिक होंगे वो बिल्कुल भी एक दूसरे से अनरिलेटेड होंगे, रिलेटेड बिल्कुल नहीं होंगे। जैसे आप अगर उसको उसका नाम पूछते हैं तो वो बोलेगा कि मेरा नाम ये है, मेरा रिजल्ट आ गया, इस तरह की बातें वो करेगा जिसमें दो टॉपिक के बीच कुछ भी रिलेशन नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपको एसोसिएटिव लूजनेस में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो साइंटिस्ट है नाइडल, जिन्होंने first rank symptoms of schizophrenia के बारे में बताया है, चलिए उनके बारे में बात कर लेते हैं कि उसमें क्या क्या है। तो पहला है hearing one's thought spoken aloud. इसमें क्या होता है कि पर्सन को कुछ भी मतलब ऑडिटरी थॉट्स पर्सन को सुनाई देता है, ठीक है, जो कि आप दूसरे लोगों को सुनाई नहीं देता है। Next hallucinatory voices in the form of statement and reply. इसमें क्या होता है कि पर्सन को क्या होता है कि कुछ मतलब ऐसा सुनाई देता है जैसे कोई है जो उसके साथ उसके सारे चीज़ों को डिस्कस कर रहा है, वो जो भी कुछ मतलब उसको रिप्लाई भी करेगा, ठीक है, उसको लगेगा कि वो जो थर्ड पर्सन है वो उसको रिप्लाई भी कर रहा है, इस तरह का उसको हेलुसिनेशन होने लगता है। Next hallucinatory voices in the form of running commentary. उनको ऐसा लगेगा कि कोई है जो उनको कमेंट्री कर रहा है, जो उसको कुछ भी कमांड दे रहा है करने के लिए, वो कर रहा है, इस तरह का चीज़ें पर्सन को लगने लगता है। नेक्स्ट थॉट विड्रॉल। तो इसमें क्या होता है कि पर्सन को ऐसा लगता है कि कोई एक्सटर्नल फोर्स है जो उसके ब्रेन से सारे जो आइडियाज़ थॉट है उसको रिमूव मतलब निकाल ले रहा है, ठीक है, जिसके कारण उसके पास कुछ आइडियाज़ नहीं बच रहे हैं, ठीक है, इस तरह का चीज़ पर्सन को लगने लगता है। नेक्स्ट आपका थॉट इंसर्शन। तो थॉट इंसर्शन में पर्सन को ऐसा लगता है कि कोई भी एक्सटर्नल फोर्स है, कोई है जो बाहर से उसके दिमाग में कुछ भी थॉट को इम्पोज कर दे रहा है, ठीक है, उसी चीज़ को वो बोल रहा है। नेक्स्ट है थॉट ब्रॉडकास्टिंग। तो इसमें पर्सन को ऐसा लगेगा कि उसके आसपास जो भी चीज़ें हो रही है वो उसका थॉट है, उसी का थॉट को ब्रॉडकास्ट किया जा रहा है, वो जो उसके आसपास जो भी हो रहा है वो सब के बारे में वो ऐसा सोचते हैं कि ये तो मेरा थॉट है, ऐसा हम सोचते हैं, मेरा ही थॉट को सारे जगह में दिखाया जा रहा है, ऐसा उसको लगने लगता है। नेक्स्ट डेल्यूजनल परसेप्शन। तो डेल्यूजन परसेप्शन में आप ऐसा चीज़ों को देख सकते हैं कि इसमें पर्सन को क्या लगता है कि वो ना मतलब कोई भी चीज़ को रॉन्ग परसेप्शन कर लेता है, ठीक है, और उस चीज़ पे वो बहुत ही ज़्यादा मतलब एकदम अनशेकेबल बिलीफ टाइप का कर लेता है, वो उसमें इतना ज़्यादा बिलीफ हो जाता है उसको रॉन्ग परसेप्शन पे। जैसे कि इसका एग्जांपल में आप ऐसा देख सकते हैं कि मान लीजिए कि आपका स्काई में कोई क्लाउड है, तो अगर वो पर्सन सिजोफ्रेनिक है तो वो क्लाउड को देख के आ, कुछ ऐसा सोचेगा कि वो क्लाउड को मतलब कोई गॉड ने मेरे लिए भेजा है कि मुझे कुछ मैसेज देने के लिए, वो क्लाउड कुछ बोल रहा है जिसमें मेरे लिए मैसेज है, और वो उस चीज़ पे बहुत ही ज़्यादा मतलब एकदम अनशेकेबल बिलीफ उसका उस चीज़ पे हो जाता है, ऐसा बिलीफ जिसको आप मतलब सुधार ही नहीं सकते, उस पर वो बहुत ज़्यादा ही बिलीव करने लगता है, ठीक है, जबकि ऐसा कुछ भी रियल में नहीं होता। नेक्स्ट आपका सोमेटिक पैसिविटी। तो सोमेटिक पैसिविटी में क्या होता है ये देखिए, उनको ऐसा लगता है कि उनका बॉडी में जो भी मतलब प्रॉब्लम है, ठीक है, या फिर कुछ भी अगर हो रहा है तो वो क्या बोलेगा कि वो कोई भी जो बाहर से कोई भी एक्सटर्नल फोर्स है वो उसका कर दे रहा है, जिसके कारण उसका बॉडी में प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है मेड वॉल्यूशन और एक्ट्स। तो इसमें क्या होता है कि वो ऐसा बोलेगा कि उसका जो भी एक्टिविटी है, ठीक है, वो किसी के अंडर कंट्रोल में है, ठीक है, मतलब वो अपने आप को एक रोबोट की तरह आपके सामने शो करेगा। वो बोलेगा कि वो जो भी कुछ कर रहा है वो उसको कोई भी एक्सटर्नल फोर्स है जिसके कंट्रोल में वो है, जो कि उसका एक्टिविटी को कंट्रोल कर रहा है। नेक्स्ट है मेड इम्पल्सेस। तो इसमें क्या होता है कि वो बोलता है कि कोई भी एक्सटर्नल फोर्स है जिसके जिसके जो वो उसका इम्पल्स को उसमें ये कर रहा है, डाल रहा है और जिसके थ्रू वो काम कर रहा है। नेक्स्ट है मेड फीलिंग्स और अफेक्ट। इसमें क्या होता है कि उसका जो फीलिंग्स है वो किसी एक्सटर्नल फोर्स के द्वारा उस पर डाला गया है, इस तरह का वो अपने आप को शो करने लगता है, ठीक है। ये तो हो गया आपका Snyder's first rank symptoms of schizophrenia. अब देखिए, अब कुछ पॉजिटिव एंड नेगेटिव सिम्टम्स है schizophrenia का, ठीक है, तो उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो देखिए, तो उसमें क्या है, तो देखिए उसमें पॉजिटिव सिम्टम्स में आपको डेल्यूजन का केस देखने को मिलेगा। तो डेल्यूजन क्या होता है, तो फॉल्स अनशेकेबल बिलीफ होता है, पर्सन को कुछ भी बिलीफ हो, फॉल्स चीज़ पे बिलीफ हो जाता है, जिस पे क्या करता है कि पर्सन को ऐसा बिलीफ होता है जिसको आप लॉजिकली चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। नेक्स्ट है आपका पॉजिटिव सिम्टम्स में हेलुसिनेशंस। तो हेलुसिनेशंस आपको पता है कि कोई भी स्टिमुलस के प्रेजेंस के बिना ही पेशेंट को फॉल्स परसेप्शन होने लगता है। नेक्स्ट आपका एग्रेसिव बिहेवियर होने लगता है, ठीक है, ये भी आपका पॉजिटिव सिम्टम्स है schizophrenia का। और नेक्स्ट है सस्पिशनस, ठीक है, या आइडियाज़ ऑफ रेफरेंस। तो देखिए एक्चुअली होता क्या है कि जो पॉजिटिव सिम्टम्स है उसमें क्या होता है कि पेशेंट का जो थिंकिंग प्रोसेस है, थॉट प्रोसेस है, वो ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, वो एक्सेसिव सोचने लगता है। तो डेल्यूजन, हेलुसिनेशंस, एग्रेसिव बिहेवियर और आपका जो आइडिया जो रेफरेंस वगैरह का केस है, इसमें क्या होता है कि पेशेंट को जितना नहीं सोचना चाहिए उससे ज़्यादा ही वो सोचने लगता है, उसका जो थॉट प्रोसेस है उसको इंक्रीमेंट उसमें हो जाता है। और जो नेगेटिव आपका जो सिम्टम्स है उसमें क्या होता है कि पेशेंट का जो थॉट प्रोसेस है उसमें आपका डिक्रीमेंट आ जाता है, मतलब पेशेंट को जितना लेवल में सोचना चाहिए वो उतना सोच नहीं पाता है। तो उसमें आप क्या देख सकते हैं, तो इफेक्टिव आपका फ्लैटनिंग, ब्लंटिंग, जिसमें कि बता चुके हैं कि वो अपना जो इमोशनल रिस्पॉन्स है उसको वो प्रॉपर शो नहीं कर पाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका एवोल्यूशन या एपैथी, इसमें लैक ऑफ इमोशन हो जाता है, कोई भी चीज़ को प्रॉपर वो इमोशन को नहीं वो फील कर पाएगा। नेक्स्ट आपका एनहेडोनिया, इसमें क्या होगा कि जो प्लेजर का जो एक्सपीरियंस है उसको वो शो नहीं कर पाएगा। और लास्ट है आपका एलोजिया, जिसमें क्या होता है कि लैक ऑफ स्पीच आउटपुट, ठीक है, उसका स्पीच आउटपुट जो होता है वो उसका डिक्रीज हो जाता है। तो ये सब आपका सिम्टम्स था schizophrenia का। आई होप आपको समझ में आया हो। मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं दूसरे वीडियो पर। Thank you.